हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल का जो थर्टीथ मैच होने वाला है कोलकाता वर्सेस बेंगलोर के बीच, इसका Dream 11 Team का। सो फ्रेंड, Dream 11 Team देखने से पहले आइए दोनों ही टीमों का playing 11 देख लेते हैं, pitch report के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद देखेंगे Dream 11 Team. तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले कोलकाता टीम के playing 11 का। तो बात किया जाए से नीतीश राणा का, तो देखिए नीतीश राणा का इस मैच में ड्रॉप होने का बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है। रीज़न ये है कि आप देख सकते हैं पिछले पाँच मैच से लगातार फ्लॉप होते हुए आए हैं। पिछले पाँच मैच से एक मैच में भी मतलब थर्टी प्लस स्कोर नहीं कर पाए। जो इन्होंने परफॉर्मेंस किया था वो फर्स्ट का टू मैच में किया था, उसके बाद से लगातार ही फ्लॉप रहे हैं। तो इस मैच में बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है कि नीतीश राणा के जगह पे करुण नायर को मौका मिल सकता है। सो यहाँ से नीतीश राणा इस मैच में रिस्की रहने वाले हैं। शुभमन गिल देखिए पिछला मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर दिए हैं, सो इनका जगह तो playing 11 में बनता है और अगर आप ट्राई करना चाहें तो अपनी टीम में ले भी सकते हैं। परफॉर्मेंस देखिए अच्छा खासा रहा था, फोर्टी थ्री रन की इन्होंने बहुत अच्छी पारी भी खेली थी और आपको ही पता है जब शुभमन गिल अच्छे टच में होते हैं तो हर मैच में ही रन बनाते हैं। तो यहाँ से शुभमन गिल को अपने टीम में रख सकते हैं। यहाँ से आप राहुल त्रिपाठी को अपनी टीम में रख सकते हैं। फ्रेंड, राहुल त्रिपाठी बहुत अच्छे प्लेयर हैं, सो राहुल त्रिपाठी को अगर आप रखना चाहें तो रख सकते हैं। यहाँ से मॉर्गन का बात क्या है तो मॉर्गन भी देखिए अच्छे ही प्लेयर हैं। लास्ट मैच में दुर्भाग्यपूर्ण जीरो रन पे आउट हो गए, लेकिन उससे पहले आप देख लीजिए इन्होंने सैंतालीस रनों की बहुत अच्छी पारी खेली थी। सो यहाँ से अगर आप मॉर्गन को रखना चाहें तो अपनी टीम में रख सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देंगे और नंबर चार पे बैटिंग करेंगे। बात किया जाए सुनील नारायण का, तो सुनील नारायण सुनील नारायण थोड़ा सा रिस्की लग रहा है। रीज़न ये है कि बैटिंग बहुत ही बेकार रहा है अब तक, पिछला दो मैच में लगातार जीरो रन पे आउट हुए हैं। और बॉलिंग का भी बात किया है तो पिछला मैच में बॉलिंग भी इनका उतना कुछ खास नहीं रहा था, एक विकेट भी मिला नहीं था। सो नारायण इस मैच में रिस्की लग रहा है, मे भी हो सकता है नारायण के जगह पे लॉकी फर्गूसन को इस मैच में मौका दिया जा सकता है। बहुत ज़्यादा हाई चांसेस, आपको ही पता है लॉकी फर्गूसन एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है और कोलकाता का देखिए अभी सिचुएशन भी बहुत ही ख़राब चल रहा है। सो टीम में तो ज़रूर चेंजेस होगा ही होगा और अगला मैच कोलकाता के लिए भी करो या मरो का मुकाबला होने वाला है, क्योंकि अगला मैच हारती है तो कोलकाता के लिए प्लेऑफ में पहुंचना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। और लॉकी फर्गूसन आपको ही पता है एक बहुत ही अच्छा फास्ट बॉलर है, सो नारायण के जगह पे मे भी इस मैच में मौका मिल सकता है। यहाँ से डीके का बात क्या है तो देखिए डीके बहुत लेट से बैटिंग करने के लिए आता है, कभी छः नंबर पे कभी सात नंबर पे। सो इसी वजह से ज़्यादा बॉल डीके को खेलने का मिलता नहीं है फ्रेंड दिनेश कार्तिक को। सो इसी वजह से यहाँ से दिनेश कार्तिक को फिलहाल अपनी टीम में नहीं रखेंगे, वैसे आपको playing 11 में खेलते हुए दिखाई दे देंगे।
बात किया जाए रसेल का, तो रसेल देखिए बहुत अच्छे फॉर्म में लास्ट मैच में नंबर छः पे आए थे बैटिंग करने के लिए, 45 रनों की इन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली थी। साथ ही साथ आपको पता है कि रसेल बॉलिंग भी अच्छा खासा कर लेते हैं, सो यहाँ से रसेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। साकिब नहीं खेलने वाले। पैट कमिंस बहुत अच्छे बॉलर है, इकलौते मतलब कोलकाता टीम की तरफ से पिछले मैच में इकलौते बॉलर थे जिन्होंने विकेट निकाला था। तीन विकेट मतलब दिल्ली टीम का गिरा था और तीनों ही विकेट पैट कमिंस ने लिया था। साथ ही साथ आपको पता है कि पैट कमिंस बैटिंग भी अच्छा खासा कर लेते हैं, सो यहाँ से पैट कमिंस को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। हरभजन इस मैच में नहीं खेलने वाले। वरुण चक्रवर्ती को अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। प्रसिद्ध कृष्णा का फॉर्म उतना कुछ खास नहीं चल रहा, लास्ट मैच तो बहुत ही बेकार रहा था जहां पे इन्होंने 10 के इकोनॉमी से रन दिया था। उससे पहले वाला मैच बहुत अच्छा रहा था, लेकिन कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस दे नहीं पा रहे। वैसे ले आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। नागरकोटी नहीं खेलने वाला है। शिवम मावी इस मैच में बहुत ज़्यादा डाउट लग रहा है। रीज़न ये है कि पिछले मैच में एक ओवर में ही छः चौका इन्होंने दे दिया था, इनको पृथ्वी साव ने एक ओवर में छः चौका मारा था, उसके बाद से इनको एक ओवर भी बॉलिंग कराया ही नहीं गया। तो मे भी इस मैच में बहुत ज़्यादा हाई चांस लग रहा है कि शिवम मावी के जगह पे संदीप वॉरियर को खिलाया जा सकता है। सो यहाँ से शिवम मावी थोड़ा रिस्की लग रहा है, इसी वजह से शिवम मावी को फिलहाल अपनी टीम में नहीं रखेंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ से बेंगलोर टीम का। तो यहाँ से डी पार्टिकल आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देंगे, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। कोहली हंड्रेड परसेंट खेलेंगे, इनको आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, चाहे कुछ भी हो जाए कोहली को बिल्कुल भी छोड़िएगा मत, क्योंकि कोहली देखिए किसी भी मैच में बड़ी पारी खेल सकता है और परफॉर्मेंस भी देखा जाए तो उतना अभी तक ख़राब नहीं रहा है, ठीक ही ठाक परफॉर्मेंस रहा है। तीन बार अब तक थर्टी प्लस स्कोर कर पाए हैं, एक हाफ सेंचुरी भी उन्होंने बनाया हुआ है। सो यहाँ से कोहली को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। वही बात किया जाए ऐसे पटीदार का, तो पटीदार भी पिछले दो मैच से थर्टी प्लस स्कोर करते हुए आ रहे, आप देख सकते हैं लास्ट मैच में इकतीस रन, उससे पहले इकतीस रन, तो परफॉर्मेंस पटीदार का भी बहुत अच्छा ही रहा है और आपको बहुत कम क्रेडिट में मिल जा रहा है। सो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। मैक्सवेल के लिए तो भाई लेना ही पड़ेगा, इसका कोई ऑप्शन ही नहीं है। और देखिए भले ही लास्ट एक दो मैच में मैक्सवेल ने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है, लेकिन आपको ही पता है मैक्सवेल किसी भी मैच में बड़ी पारी खेल सकता है फ्रेंड। सो यहाँ से मैक्सवेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। एबीडी को भी रख लीजिए, एबीडी भी देखिए अभी तक मतलब पिछला जितना भी मैचेस खेला हुआ है तीन बार बड़ी पारी खेल चुका है, एक बार 75 का, एक बार 76 का और एक बार 48 का। सो अगर आप एबीडी को छोड़ेंगे तो बहुत बड़ा रिस्क हो जाएगा फ्रेंड। सो इस वजह से किसी भी हालत में एबीडी को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। यहाँ से शहबाज को छोड़ दिए, कुछ खास प्लेयर है नहीं। डैन क्रिश्चियन नहीं खेलने वाले, सुंदर नहीं खेलेंगे। हर्षल पटेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, पर्पल कैप होल्डर है। भले ही पिछला मैच देखिए उतना कुछ खास नहीं रहा था, लेकिन आपको ही पता है हर्षल पटेल एक विकेट टेकर बॉलर है, साथ ही साथ बैटिंग में भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकता है। पिछले मैच में सुपर स्ट्राइकर का अवार्ड इनको मिला था, तेरह बॉल पे इकतीस रन की इन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली थी। खैर बैटिंग तो छोड़ दी है, लेकिन बॉलिंग के लिए मैं बोलूँगा हर्षल पटेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, दो या तीन विकेट हर मैच में ले ही लेता है।
जैमिसन भी देखिए बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है, अगर आप जैमिसन को लेना चाहे तो ले सकते हैं, ये भी दो विकेट लेकर आ रहा है और लगभग सभी मैच में जैमिसन ने विकेट निकाला हुआ है। वही बात क्या है चहल का, तो चहल का परफॉर्मेंस इस साल उतना अच्छा नहीं रहा है फ्रेंड। आप देख सकते हैं अब तक टोटल मतलब सात मैच खेलकर सिर्फ चार ही विकेट चहल को मिला है। सो इसी वजह से चहल को फिलहाल अपनी टीम में नहीं रखेंगे, इनका परफॉर्मेंस को देखते हुए, इनका फॉर्म को देखते हुए। आ, सिराज का बात क्या तो सिराज बिल्कुल भी कंसिस्टेंट नहीं रहे हैं फ्रेंड, पिछला दो मैच से तो इनको विकेट मिल भी नहीं रहा है, सो इस वजह सिराज को नहीं लेंगे। केन रिचर्डसन आपको पता है ऑलरेडी अपने देश वापस लौट चुके हैं और इनके साथ ही एडम जंपा भी वापस लौट चुके हैं। यहाँ से नवदीप सैनी नहीं खेलने वाले हैं। डैनियल सैम आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देंगे और आपको बहुत कम क्रेडिट में, सिर्फ आठ क्रेडिट में आपको मिल जाएंगे एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर। सो यहाँ से डैनियल सैम को लेना चाहे तो ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं pitch report की, उसके बाद डायरेक्ट देखेंगे Dream 11 Team. तो देखिए ये मैच अहमदाबाद में होने वाला है और अहमदाबाद में जो लास्ट मैच हुआ था वो हुआ था आरसीबी वर्सेस पंजाब किंग्स के खिलाफ और यहाँ पे टोटल 179 रन हाईएस्ट स्कोर गया था फ्रेंड। मतलब देखिए पिच बैटिंग के लिए बहुत अच्छा, आराम से इस पिच पे मतलब 170 प्लस स्कोर ही हर मैच में जा रहा है। वही बात किया जब बॉलर्स का, तो यहाँ पे देखिए आप टोटल पिछले मैच में तेरह विकेट गिरा था, जिसमें से छः विकेट फास्ट बॉलर ने लिया था, तो सात विकेट स्पिनर ने भी लिया था। मतलब ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क आपको देखने को नहीं मिल रहा है, मतलब जितना विकेट यहाँ पे फास्ट बॉलर लेते हैं लगभग उतना ही विकेट स्पिनर्स भी लेते हैं। तो देखिए इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 Team तैयार किया हुआ है। तो आइए आप डायरेक्ट Dream 11 Team देख लेते हैं। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से Dream 11 Team का। तो यहाँ से बात किया जाए विकेट कीपर का, तो विकेट कीपर में यहाँ से एबी डिविलियर को जरूर अपने टीम में रखिएगा। देखिए अगर आप एबी डिविलियर को छोड़ते हैं तो बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं, क्योंकि एबी डिविलियर ने अब तक दो बार 75 प्लस स्कोर कर, मतलब 70 प्लस स्कोर किया हुआ है इन्होंने। सो बहुत बड़े प्लेयर है फ्रेंड, एबी डिविलियर को छोड़िएगा मत। कार्तिक को छोड़ना चाहे तो छोड़ सकते हैं, क्योंकि अभी उतने अच्छे फॉर्म में भी नहीं है और इनका बैटिंग बहुत लेट से आता है और इनको ज़्यादा गेंद खेलने के लिए मिलता नहीं है फ्रेंड। सो इस वजह से यहाँ से कार्तिक को छोड़ दिएगा। शेल्डन जैक्सन नहीं खेलेंगे, टी सेफर्ट नहीं खेलेंगे, के श्रीकार नहीं खेलेंगे और यहाँ से मोहम्मद अजरुद्दीन भी नहीं खेलने नहीं खेलेंगे। अब बात करते हैं यहाँ से बैटिंग की, तो बैट यहाँ से बात की जाए बैटिंग में, तो बैटिंग में यहाँ से विराट कोहली को जरूर अपनी टीम में रखिएगा और मैक्सवेल को भी रख लीजिएगा। इसके अलावा नीतीश राणा को छोड़ सकते हैं, क्योंकि नीतीश राणा पिछले कुछ मैचेस से उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, मतलब बिल्कुल भी फॉर्म में नज़र नहीं आ रहा फ्रेंड। और इस मैच में बहुत ज़्यादा हाई चांस है कि नीतीश राणा को ड्रॉप करके करुण नायर को खिलाया जा सकता है। सो नीतीश राणा थोड़ा रिस्की लग रहा है।
डी पडिक्कल को अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। यहाँ पे मुझे थोड़ा सा क्रेडिट का प्रॉब्लम हो रहा था फ्रेंड, इसी वजह से मैं डी पडिक्कल को नहीं ले पा रहा हूँ। लेकिन अगर मैं किसी और ऐप पे खेलता हूँ जहाँ पे मुझे क्रेडिट का बिल्कुल भी नहीं प्रॉब्लम होगा, उस ऐप पे मैं ज़रूर अपने टीम में रखने वाला हूँ और आपको भी सजेस्ट करूँगा कि आप भी डी पडिक्कल को ज़रूर अपनी टीम में रखें अगर किसी ऐसे ऐप पे खेल रहे जहाँ पे आपको क्रेडिट का प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो। यहाँ से मॉर्गन को आप रखना चाहे तो रख सकते हैं, यहाँ से त्रिपाठी की जगह पे चाहे तो आप मॉर्गन को भी अपनी टीम में रख सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि मॉर्गन भी परफॉर्मेंस देखिए ठीक ही ठाक रहा है। लास्ट मैच में जीरो रन पे आउट हो गए थे, लेकिन उससे पहले इन्होंने 47 रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली थी। सो आपको जो बेटर लगता है उसे आप रख सकते हैं, या तो आप मॉर्गन को रख लीजिए या फिर त्रिपाठी को रख लीजिए। मुझे तो ज़्यादा बेटर यहाँ से मॉर्गन लग रहा है, इसी वजह से मैं मॉर्गन को फ़िलहाल अपने टीम में रख रहा हूँ। यहाँ से बात किया जाए शुभमन गिल का, तो शुभमन गिल देखिए पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है, 43 रनों की बहुत अच्छी पारी खेल कर आ रहा है और फॉर्म में भी है। और देखिए जब शुभमन गिल अच्छे टच में होता है तो हर मैच में ही रन बनाता है फ्रेंड्स। सो इसी वजह से मैं फिलहाल शुभमन गिल को अपनी टीम में ले रहा हूँ, ओपनिंग करने के लिए आएंगे, इनके पास पूरा मौका रहता है बड़ी पारी खेलने का। सो यहाँ से शुभमन गिल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। तो देखिए यहाँ से हमने इन्हीं बल्लेबाजों को अपनी टीम में रखा हुआ है। करुण नायर का देखिए अभी कंफर्म नहीं है, इसी वजह से नहीं ले रहे हैं। गुरकिरत सिंह मान नहीं खेलेगा, सचिन बेबी नहीं खेलेगा। और यहाँ से आर पटीदार मुझे बहुत कम क्रेट में मिल जा रहा है और आपको नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए भी दिखाई दे देगा। पिछला दो मैच से लगातार थर्टी प्लस स्कोर करते हुए आ रहे हैं, हो सकता है इस मैच में फिफ्टी प्लस स्कोर भी कर सकते हैं। इनके अंदर बैट मतलब बैटिंग का अच्छा खासा कैपेबिलिटी है फ्रेंड, बड़ी पारी खेल सकते हैं। सो इस वजह से यहाँ से पटीदार को हमने अपने टीम में रखा हुआ है, हमें बहुत कम क्रेट में मिल जा रहे हैं। उसके अलावा देखिए अगर आप क्रेडिट का प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो आप यहाँ से पटीदार को छोड़कर डी पडिक्कल को भी ले सकते हैं अगर किसी ऐसे ऐप पे खेले जहाँ पे क्रेडिट का प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो। सो बैटिंग में यही पांच बल्लेबाज के साथ जाएंगे, विराट कोहली, मैक्सवेल, मॉर्गन, शुभमन गिल और यहाँ से पटीदार। अब बात कर लेते हैं यहाँ से ऑलराउंडर्स की। एफ एल एन तो नहीं खेलेंगे, पी देशपांडे भी नहीं खेलेंगे और यहाँ से एस प्रभु देसाई भी नहीं खेलेंगे। अब बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो ऑलराउंडर में यहाँ से हमने दो ऑलराउंडर को रखा हुआ है, एंड्रे रसेल को और यहाँ से हमने डैनियल सैम, जो हमें बहुत कम क्रेट में एक अच्छा ऑलराउंडर मिल रहा है फ्रेंड। डैनियल सैम का भी आपको पता है बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छा कर लेता है और पिछला मैच में बॉलिंग भी अच्छा करके आ रहा है। साथ ही साथ रसेल भी हार्ड हिटर बैट्समैन, आपने देखा ही होगा पिछले मैच में बहुत अच्छी पारी खेल कर आ रहा है। साथ ही साथ डेथ ओवर में बॉलिंग भी अच्छा खासा कर लेता है। सो यहाँ से रसेल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। सो यहाँ से साकिब अल हसन नहीं खेलने वाला है। सुनील नारायण देखिए इस मैच में मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है क्योंकि कोलकाता का भी सिचुएशन बहुत ख़राब है। अगर कोलकाता हारती है तो प्लेऑफ में जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। सो मे बी इस मैच में लॉकी फर्गूसन को खिलाया जा सकता है सुनील नारायण के जगह पे। देखिए बस एक सुनील नारायण ही ऑप्शन है क्योंकि पैट कमिंस को तो हटाया नहीं जाएगा, रसेल को हटाया नहीं जाएगा, मॉर्गन तो हटेगा नहीं, तो एक बचता है बस सुनील नारायण। तो सुनील नारायण को ही हटा के लॉकी फर्गूसन जैसे प्लेयर को खिलाया जा सकता है। और आपको भी पता है लॉकी फर्गूसन एक बहुत अच्छा बॉलर है, पिछले साल भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था।
सो यहाँ से नारायण थोड़ा रिस्की लग रहा है, डैन क्रिश्चियन नहीं खेलेगा, बेन कटिंग नहीं खेलेगा, वी अय्यर नहीं खेलेगा, वाशिंगटन सुंदर नहीं खेलेगा, शहबाज अहमद आपको खेलते हुए दिखाई दे देगा, अगर आप ट्राई करना चाहे कर सकते, लेकिन इनसे उतना ज़्यादा बॉलिंग नहीं करवाया जाता है, आपको भी पता है कभी कभार तो किसी मैच में इनको बॉलिंग दिया भी नहीं जाता है और बैटिंग में भी उतने कुछ खास है नहीं। सो मैं तो बोलूँगा मत ही लीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब बात करते हैं आज से बॉलिंग की, तो बॉलिंग में हमने तीन बॉलर को अपनी टीम में रखा हुआ है। देखिए बैटिंग पीछे उतना ज़्यादा यहाँ पे विकेट नहीं गिरेगा, इस वजह से हमने ज़्यादा बॉलर को अपनी टीम में नहीं रखा हुआ है, ज़्यादा बैट्समैन को मैंने प्रेफर किया हुआ है। तो मैंने तीन बॉलर को रखा हुआ है जो बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पैट कमिंस पिछले मैच में तीन विकेट निकाल कर आ रहे हैं, Harshal Patel purple cap holder अब तक सत्रह विकेट निकाल चुके हैं, साथ ही साथ बैटिंग भी अच्छा खासा कर लेते हैं, जैसा कि आपने पिछले मैच में देखा ही होगा, सुपर स्ट्राइकर का अवार्ड इनको मिला था। बात किया जाए यहाँ से जैमिसन का, तो जैमिसन भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, लगभग सभी मैच में विकेट निकाल रहे हैं फ्रेंड्स, साथ ही साथ ये भी बैटिंग अच्छा खासा कर लेते हैं। सो हमने इन्हीं तीन बॉलर को अपनी टीम में रखा हुआ है, पैट कमिंस, हर्षल पटेल और यहाँ से जैमिसन। इसके अलावा देखिए चहल का अगर फॉर्म अच्छा रहता तो इस मैच में मैं चहल को जरूर अपनी टीम में रखता, लेकिन उतना अच्छे फॉर्म में है नहीं। कुलदीप यादव खेलेंगे नहीं, प्रसिद्ध कृष्णा आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं। फर्गूसन अगर इस मैच में खेलता है तो हम जरूर अपनी टीम में रखेंगे लॉकी फर्गूसन को। किस प्लेयर के जगह पर रखेंगे ये चीज़ हम आप लोग को Telegram पे बता देंगे। यहाँ से बात किया जाए मोहम्मद सिराज का, तो मोहम्मद सिराज खेलते हुए दिखाई दे देगा, लेकिन पिछले दो मैच से एक विकेट भी नहीं लिया हुआ है और कंसिस्टेंसी नहीं है फ्रेंड, आप इन पे मतलब भरोसा नहीं कर सकते हो कि विकेट लेगा कि नहीं लेगा। सो इसी वजह से फिलहाल सिराज को नहीं ले रहे हैं। वरुण चक्रवर्ती आपके लिए एक बहुत अच्छा बॉलर होगा, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। अगर मेरे पास क्रेडिट का प्रॉब्लम नहीं होता तो मैं यहाँ से डैनियल सैम को छोड़कर यहाँ से वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में लेता फ्रेंड, लेकिन खैर Dream 11 पे मुझे क्रेडिट का प्रॉब्लम हो रहा है, इसी वजह से वरुण चक्रवर्ती को नहीं ले पा रहा हूँ। लेकिन अगर मैं आ, किसी ऐसे ऐप पे खेलता हूँ जहाँ पर मुझे क्रेडिट का प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो मैं डैनियल सैम को छोड़कर इस मैच में वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में लेने वाला हूँ और आप लोग भी प्लीज़ ऐसा ही कीजिएगा। बात करते हैं आज हरभजन सिंह का, तो हरभजन सिंह नहीं खेलेगा, पवन नेगी नहीं खेलेगा, संदीप वॉरियर मावी के जगह पे खेल सकता है। और यहाँ पे कुछ खास प्लेयर नहीं है जिनके बारे में बात किया जाए। आइए अब डायरेक्ट बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो देखिए यहाँ पे कैप्टन हमने विराट कोहली को बनाया हुआ है, क्योंकि दोनों ही टीमों में देखा जाए तो सबसे भरोसेमंद प्लेयर विराट कोहली ही लगता है फ्रेंड। और वाइस कैप्टन हमने रसेल को बनाया हुआ है, रसेल भी बहुत अच्छे फॉर्म में है, बड़ी पारी खेल सकता है फ्रेंड, साथ ही साथ चार ओवर बॉलिंग भी कर सकता है। सो इस वजह से मुझे लगता है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए विराट कोहली और रसेल आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाले हैं। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप तीन चार टीम बना रहे तो ऐसा आप कर सकते हैं कि पहले टीम में तो आप विराट कोहली को ही कैप्टन बना दीजिए, वाइस कैप्टन रसेल को बना दीजिए। दूसरे टीम में आप रिवर्स कर सकते हैं, यानी कि दूसरे टीम में आप रसेल को कैप्टन बना सकते हैं, वाइस कैप्टन विराट कोहली को बना सकते हैं। तीसरे टीम में आप मैक्सवेल को कैप्टन बना सकते हैं, वाइस कैप्टन यहाँ से मॉर्गन को बना सकते हैं या फिर शुभमन गिल को बना सकते हैं। इस तरीका से मतलब थोड़ा बहुत मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन में चेंज करके भी तीन चार टीम बना सकते हो। जैसे कि मैंने आप लोग को बोला है कि आप त्रिपाठी को भी ट्राई कर सकते हो। अगर मान लीजिए आप दो टीम बना रहे हो तो एक टीम में आप मॉर्गन को रख लीजिए और अपने दूसरे टीम में आप मॉर्गन को छोड़कर त्रिपाठी को अपनी टीम में रख सकते हैं। साथ ही साथ डैनियल सैम को छोड़कर आप या वरुण चक्रवर्ती को भी रख सकते हैं। अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाहे तो आप सिराज को भी ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड, प्रसिद्ध कृष्णा, मतलब तीन चार टीम बनाइएगा तो ऐसा कर सकते हैं। लेकिन जो मुझे सबसे बेस्ट टीम लगा वो मैंने आपको टीम दे दिया फ्रेंड। उम्मीद करता हूँ ये टीम आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और अगर आप लोगों को लगता है कि इस टीम में मुझे कुछ चेंजेस करना चाहिए तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोग क्या लगता है इसमें क्या चेंजेस करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना चाहिए, इसके बारे में भी अगर आप कमेंट करके बताना चाहे तो बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर अभी तक आप मेरे Telegram पे ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि देखिए अभी जो मैंने आपको ये जो टीम दिया हुआ है बाई चांस मैच से पहले इस टीम में मुझे कोई भी चेंजेस करना होगा तो मैं सबसे पहले Telegram पे ही बताऊंगा। फिलहाल के लिए यही मेरी फाइनल Dream 11 टीम रहने वाली है, लेकिन बाई चांस अगर मुझे कुछ चेंजेस करना पड़े मैच से पहले तो मैं जो भी चेंजेस करूंगा आप लोगों को Telegram पे बता दूंगा। सो अगर अभी तक Telegram पे आप ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram का लिंक दिया हुआ, उस लिंक पे आप क्लिक करके Telegram पे ज्वाइन हो जाइएगा। अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद भी आप ज्वाइन नहीं हो पा रहे या फिर कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे Telegram पे ज्वाइन होना है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने इंस्टाग्राम का लिंक भी दे रखा है, आप उस लिंक पे क्लिक करके आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे हम लोग बातचीत भी कर सकते हैं, जो भी आपका प्रॉब्लम होगा आप वहाँ पे भी पूछ सकते हो। साथ ही साथ अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जो भी मतलब यार Dream 11 में इंटरेस्ट रखते हो, जो भी फैंटेसी गेम्स मतलब खेलते हो, सो उन लोगों के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। कम से कम यार पाँच लोगों के साथ तो जरूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप जरूर कमेंट कीजिए। देखिए आपको जैसे लगता है कि हाँ इस प्लेयर को नहीं लेना चाहिए था, मैंने ले लिया है, या फिर मैंने किसी ऐसे प्लेयर को छोड़ दिया जिसको लेना चाहिए था, तो ऐसा कमेंट आप लोग करके पूछ सकते हो, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं फ्रेंड। सो आप लोग कमेंट जरूर कीजिए, आपका कमेंट का जरूर रिप्लाई मिलेगा। साथ ही साथ आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग ये भी कमेंट करके बताइएगा। और देखिए जिसका कमेंट मुझे सबसे बेस्ट लगेगा, सबसे वैल्यूएबल लगेगा, उसका कमेंट को हम पिन भी करने वाले हैं। सो आप लोग कमेंट जरूर कीजिए। सो इस वीडियो को फ्रेंड यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।